हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Indo Pathshala में। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे 12 जनवरी 2023 के करंट अफेयर्स को। देखो, करंट अफेयर्स के साथ साथ आपको यहाँ पे एक्स्ट्रा फैक्ट्स तो बताए ही जाते हैं, साथ साथ में Staticgk भी कराया जाता है एंड करंट अफेयर्स का रिवीजन भी आपको कराया जाता है। लेक्चर कंटिन्यू करते हैं एंड सबसे पहले देखते हैं अपना पहला प्रश्न जो है हमारा एक इंपॉर्टेंट डे से रिलेटेड। प्रश्न में पूछा जा रहा है कि नेशनल यूथ डे जो है हम कब सेलिब्रेट करते हैं, राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाते हैं हम? तो ये हम मनाते हैं 12 जनवरी को, ठीक है, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। एंड यहीं पे मैं बात करूं, देखो एक तो है नेशनल यूथ डे, एक हम मनाते हैं international youth day. International youth day हम मनाते हैं कब? 12 अगस्त को, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है। आगे मैं बात करूं तो 9 जनवरी को हमने क्या बनाया है, तो प्रवासी भारतीय दिवस हम मनाते हैं 9 जनवरी को। 10 जनवरी को हम मनाते हैं वर्ल्ड हिंदी डे एंड 15 जनवरी को हम मनाते हैं इंडियन आर्मी डे, ये आपको पता होना चाहिए। एंड 10 जनवरी को हम वर्ल्ड हिंदी डे मनाते हैं ना, 14 सितंबर को हम मनाते हैं नेशनल हिंदी डे, तो यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। यहीं पे मैं बात करूँ नेशनल यूथ डे 2023 की थीम की, तो वो रहा है विकसित युवा विकसित भारत, ठीक है। आगे मैं बात करूँ नेशनल यूथ डे जो है हम किनके बर्थ एनिवर्सरी को सेलिब्रेट करते हैं, तो ये होती है बर्थ एनिवर्सरी स्वामी विवेकानंद जी की, जिनका जन्म हुआ था 12 जनवरी 1863 में। यहाँ पर इंटरनेशनल यूथ डे के बारे में लिखा है। आगे यहाँ पर देखिए कुछ इंपॉर्टेंट डे जो 2022 में डिक्लेयर किए गए हैं उनको हम देख लेते हैं एक बार। अच्छा, यहाँ पे एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट है आपके लिए कि पीएम नरेंद्र मोदी जो है यह twenty six national youth festival जो है ये कहाँ पर लॉन्च किया है इन्होंने, तो कर्नाटक के हुबल्ली में, ठीक है। आगे मैं बात करूँ कुछ नए डे जो अनाउंस किए गए हैं वर्ष 2022 में, तो देखो एक तो है नेशनल स्टार्टअप डे जो कि हम 16 जनवरी को मनाएंगे, पराक्रम दिवस 23 जनवरी को, जेवलिन थ्रो थ्रो डे जो है यह 7 अगस्त को, इस दिन जो है नीरज चोपड़ा ने गोल्ड मेडल जीता था, सबको याद है ना आपको, टोक्यो ओलंपिक वाला गोल्ड मेडल की बात हो रही है, ठीक है। पार्टीशन ऑनर्स रिमेम्बरेंस डे हम मनाते हैं 14 अगस्त को, नेशनल डॉल्फिन डे 5 अक्टूबर, जनजातीय गौरव दिवस 15 नवंबर, वीर बाल दिवस जो है हम मनाएंगे 26 दिसंबर को, याद रखिएगा। इसके बाद है जी ट्वेंटी देशों का पहला शिक्षा समूह जो है 31 जनवरी से 22 फरवरी तक किस राज्य में अपना जो है मीट करेंगे, यानी ये मिलेंगे, तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी तमिलनाडु, याद रखना। तमिलनाडु में कहाँ पर, तो तमिलनाडु की जो राजधानी है ना चेन्नई, वहाँ पर इनकी जो है मीटिंग होगी, याद रखिएगा। आगे यहाँ पर देखिए, एंड आप सबको पता है कि जी ट्वेंटी का जो 2023 में प्रेसिडेंट कौन बन गया है अब, तो वो बन गया है भारत, याद रखिएगा। 2023 जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी कौन कर रहा है, भारत कर रहा है ना। तो 1 दिसंबर 2022 से लगभग आप ये बोल सकते हो यहाँ पे नवंबर 30 तक जो है 2023 तक जो जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी है वो भारत के पास रहेगी। And India chief G twenty coordinator कौन है अभी करंट में, वो है हर्षवर्धन श्रृंगला। यहीं पे मैं बात करूँ तो जो जी ट्वेंटी समिट का जो 2023 का जो मेन इवेंट है वह दिल्ली में आयोजित किया जाएगा। 2024 का जी ट्वेंटी जो है यह ब्राजील में आयोजित किया जाएगा। 2025 का जो है साउथ अफ्रीका में आयोजित किया जाएगा। एंड हाल ही में 2022 का जो जी ट्वेंटी समिट है वो कहाँ पर आयोजित हुआ है? तो इंडोनेशिया के बाली में हुआ, याद रखिएगा। 2022 वाला मोस्ट इंपॉर्टेंट है एंड 2023 जो इंडिया में आयोजित होगा ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। इसके बाद है जो अस्सीवें गोल्डन ग्लोब अवार्ड अभी दिए गए हैं उसमें किस इंडियन सॉन्ग को जो है बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग का अवार्ड मिला है, मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको जरूर याद रखना है। तो ये सॉन्ग है नाटू नाटू जो कि आर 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 मूवी की है, तो जरूर याद रखिएगा। यहाँ पर देखिए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है आपके लिए। तो नाटू नाटू सॉन्ग जो है आर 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 मूवी की है, पता होना चाहिए। इस सॉन्ग को जो है कंपोज किया है एम एम कीरावानी ने, याद रखिएगा। एंड इसके जो लिरिक्स है वो लिखे हैं चंद्र बोस ने एंड इस गाने को गाया है राहुल सिपलीगुंज एंड काला भैरव ने, काल भैरव ने, याद रखिएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट, खास करके कंपोज किसने किया वो उनका नाम जरूर याद रखिएगा। अच्छा, बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग का अवार्ड तो इसे मिला ही है एटीएथ गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स में। इसके साथ साथ ये गाना जो है फर्स्ट एशियन एंड इसके साथ साथ फर्स्ट इंडियन सॉन्ग बन गया है इस अवार्ड को पाने वाला, तो ये आपको याद रखना है, most important. And eightieth golden globe awards जो दिए गए हैं उसके कुछ विनर्स को देख लेते हैं जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके ऊपर आपको एक स्पेशल वीडियो भी मिलेगा। तो देखो यहाँ पर बेस्ट फिल्म ड्रामा की बात करें तो वो मिला है द फैबलमैन्स को। बेस्ट एक्टर इन ड्रामा की बात करें तो वो मिला है ऑस्टिन बटलर को। फिर बेस्ट एक्ट्रेस इन ड्रामा की बात करते हैं केट ब्लांकेट। फिर है बेस्ट डायरेक्टर ये मिला है स्टीवन स्पीलबर्ग को द फैबलमैन्स के लिए ही। एंड यहीं पे best non English language film की मैं बात करूँ तो वो मिला है अर्जेंटीना 1985 को, जो कि अर्जेंटीना की मूवी है। ये मैंने अवार्ड आपको किस लेकर आया क्योंकि देखो जो आर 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 मूवी है ना, ये भी नॉमिनेट हुआ था best non English language film के लिए, लेकिन इसे अवार्ड ये नहीं मिल पाया आर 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 को। किसे मिला है? अर्जेंटीना 1985 को। आगे देखिए, भारत ने राजनयिकों के प्रशिक्षण के सहयोग बढ़ाने के लिए किसके साथ समझौते पर जो समझौता ज्ञापन है उस पर हस्ताक्षर किया है? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, जो पनामा है उसके साथ यहाँ पर एमओयू साइन किया है इंडिया ने। किसके लिए? तो यहाँ पर जो है जो डिप्लोमेट्स की जो ट्रेनिंग है ना उसको बढ़ावा देने के लिए, ठीक है। आगे यहाँ पर देखो, तो यहाँ पर देख लिया आपने पनामा के साथ जो है यहाँ पे एमओयू साइन किया गया है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग। आगे देखते हैं, यहाँ पर देखो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, कुछ हाल फिलहाल में जो एमओयू साइन किए गए हैं ना भारत के द्वारा, वो देख लो। तो देखो इंडिया एंड जॉर्डन के बीच में एमओयू हुआ है यहाँ पर cooperation in the fertiliser sector. India and Canada के बीच में यहाँ पर हुआ है bilateral cooperation on climate change के लिए। इंडिया एंड ऑस्ट्रेलिया के बीच में हुआ है प्रमोट करने के लिए टूरिज्म को। नीति आयोग एंड यूनिसेफ ने हाल ही में एमओयू किया है to prepare country's first report on India's children state, ठीक है। बीपीसीएल एंड माइक्रोसॉफ्ट के बीच में हुआ है टू ड्राइव डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन। यहाँ पे देख सकते हो यूनेस्को एंड रॉयल इनफील्ड में यहाँ पर एमओयू साइन हुआ है to protect India's culture cultural heritage. तो ये आप देख सकते हो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं आपके लिए।
फिर यहाँ पर देखो सरकार ने आरबीआई के जो डिप्टी गवर्नर थे माइकल देवव्रत देवव्रत पात्रा, उनका कार्यकाल बढ़ाया है अभी, ठीक है। तो पूछा जा रहा है कितने वर्षों के लिए बढ़ाया है, तो यहाँ पर देखो एक वर्ष के लिए जो इनका कार्यकाल बढ़ाया गया है, याद रखिएगा। नाम क्या है इनका, एम डी पात्रा, शॉर्ट में याद रखना, ठीक है, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। यहाँ पर देखो वन ईयर का यहाँ पे इनको जो टेन्योर है वो एक्सटेंड किया गया है, तो जो 15 जनवरी से जो है वो इफेक्ट में आएगा। आगे देखो यहाँ पर जो डिप्टी गवर्नर थे माइकल पात्रा, इनका जो कार्यकाल है तीन वर्षों का वो कब समाप्त हो रहा था, 14 जनवरी 2023 को, लेकिन अब इनका जो है एक का एक ईयर का जो है एक्सटेंड कर दिया गया इनका कार्यकाल। यह जो है मेंबर है मॉनेटरी पॉलिसी के भी, याद रखिएगा। और आरबीआई में देखो चार डिप्टी गवर्नर होते हैं, तो एक तो है एमडी पात्रा, इनके अलावा तीन जो डिप्टी गवर्नर है ना वो कौन कौन है, M K Jain, M Rajeshwar Rao and T Ravishankar. And यहीं पे मैं बात करूँ आरबीआई की, तो आरबीआई जो है यह गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के तहत इसे स्टैब्लिश किया गया है। एंड इसका जो फर्स्ट हेड ऑफिस था वो कोलकाता में था, लेकिन बाद में जो है इसे शिफ्ट कर दिया गया। कहाँ किया गया, कोलकाता से मुंबई में लाया गया 1937 में। एंड 1937 से अभी तक जो है आरबीआई का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, मुंबई में ही है। एंड करेंट में आरबीआई के गवर्नर है शक्तिकांत दास, जो कि 25वें नंबर के आरबीआई के गवर्नर है, ये भी आपको याद रखना है। आगे है who appointed Vikas Purohit as director of global business of India. तो ग्लोबल बिजनेस ऑफ इंडिया के यहाँ पर डायरेक्टर बने हैं विकास पुरोहित, इन्हें पूछा जा रहा है किसने नियुक्त किया है, तो वो किया है मेटा ने। मेटा जो है किसकी पेरेंट कंपनी है, तो फेसबुक की कंपनी है ना, पेरेंट कंपनी है मेटा, तो याद रखिएगा। आगे देखो यहाँ पर बात करूँ फेसबुक के सीईओ कौन है, तो मार्क जुकरबर्ग हैं। फेसबुक की जो है स्थापना कब हुई थी, 2004 में हुई थी। हेडक्वार्टर कहाँ पर है, यूएस के कैलिफोर्निया में। अच्छा, हाल ही में कुछ अपॉइंटमेंट्स हुए हैं इंपॉर्टेंट पद पे, वो आप एक बार देख लो। तो जो है इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन की फर्स्ट वीमेन प्रेसिडेंट बनी है पीटी उषा, जरूर याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट। एनएचएआई के चेयरमैन बन गए संतोष यादव। रेलवे बोर्ड के नए चेयरमैन बन बने हैं अभी अनिल कुमार लाहोटी, जरूर याद रखना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। न्यू ब्रांड एम्बेसडर बने हैं प्यूमा इंडिया की, ये हैं अनुष्का शर्मा। केवी साजी जो है यह नाबार्ड के न्यू चेयरमैन बने हैं। एंड हिमाचल प्रदेश के नए अभी मुख्यमंत्री बने हैं सुखविंदर सिंह सुक्खू। एंड अठारहवें मुख्यमंत्री बने हैं गुजरात के भूपेंद्र सिंह पाटिल, तो याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जरूर याद रखिए। इसके बाद है देखो हाल ही में रहमान राही का जो है निधन हो गया है, तो यह एक फेमस क्या थे वो आपको बताना है। तो यह एक फेमस पोएट थे, जरूर याद रखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट। एंड यहीं पे मैं बात करूँ तो यह जो है फर्स्ट कश्मीरी राइटर थे जिन्हें ज्ञानपीठ अवार्ड से सम्मानित किया गया था, तो इसलिए जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इन्हें और कुछ इंपॉर्टेंट अवार्ड्स मिले हैं वो हम आगे देखेंगे। यहाँ पर देखो He is the first Kashmiri writer to awarded the Jnanpith award. And ये देखो साहित्य अकेडमी अवार्ड भी मिल चुका है 1961 में इनके पोएम नवरोज आई सभा के लिए। पद्मश्री से इन्हें सम्मानित किया जा चुका है 2000 में। ज्ञानपीठ अवार्ड देखो इन्हें मिला है 2007 में। देखो वर्ष 2004 के लिए इन्हें दिया गया था, लेकिन अवार्ड कब दिया गया था? 2007 में। इनके वर्क सियाह रुद ए जरियन मंच के लिए, ठीक है। यहीं पे कुछ इंपॉर्टेंट अवार्ड देखो जो हाल फिलहाल के ज्ञानपीठ अवार्ड है वो फिफ्टी सेवेंथ ज्ञानपीठ अवार्ड मिला है दामोदर माउजो को, जो कि एक कोंकणी नॉवलिस्ट हैं। फिफ्टी सिक्स ज्ञानपीठ अवार्ड मिला है नीलमली नीलमणि फुक्कन को, जो कि आसामीज पोएट है। याद रखना दोनों को काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहीं पर आपको याद मैं करा दूँ, फिफ्टी सेकेंड दादा साहेब फाल्के अवार्ड हाल ही में मिला अभी आशा पारेख को। इनसे पहले जो है फिफ्टी फर्स्ट मिला था रजनीकांत को, वो भी याद रखना है। एंड हाल ही में कुछ जो पर्सनैलिटीज़ हैं जिनका निधन हुआ है, जो कि फेमस बहुत ज़्यादा रहे, दो मैंने आपको यहाँ पे कराए हैं। इसके ऊपर एक वीडियो भी हमारे चैनल पे अपलोड है, तो उसे आप जाके देख सकते हो। तो देखो अभी पेले जो हैं एक ब्राजीलियन फुटबॉलर थे, इनका निधन हो गया। क्वीन एलिजाबेथ द्वितीय जो है, जो फॉर्मर क्वीन थी यूनाइटेड किंगडम की, इनका भी निधन हुआ है हाल ही में, तो याद रखना है। और हमारे राजू श्रीवास्तव जो कॉमेडियन थे उनका भी निधन हो चुका है। मुलायम सिंह यादव हैं पॉलिटिशियन यूपी के जो जो मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं, उनका भी निधन हो चुका है। तो इस तरह से जो है जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं, उनकी जो माँ है हीराबेन जो थी, उनका भी निधन हुआ है हाल ही में ही। तो ये सब आप याद रख सकते हो। फिर यहाँ पर देखो इतिहासकार हैं एक संजीव सान्याल, इन्होंने एक नई बुक लिखी है, ठीक है। तो पूछा जा रहा है कि इस बुक का नाम क्या है, तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा रेवोल्यूशनरीज जो है इस बुक का नाम है, याद रखना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस पुस्तक की पूरी नेम लिखी हुई है, आपको पूरा याद नहीं रखना है, रेवोल्यूशनरी जो है ना वो याद रखो, ठीक है। आगे देखो यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स एंड ऑथर देख लेते हैं, 2022 के रिवाइज कराया तो मैं आपको। बिरसा मुंडा जनजातीय नायक ये लिखा है आलोक चक्रवाल ने। अटल बिहारी वाजपेयी पुस्तक लिखी है सागरिका घोष ने। Golden boy Neeraj Chopra, Navdeep Navdeep Singh Gill, most important जरूर याद रखना है, एग्जाम में बहुत बार आ चुका है ये। Modi at the rate twenty dreams meeting delivery blue craft foundation के द्वारा ये वो किया गया है, पब्लिश किया गया है। Indian constitution the untold story Ram Bahadur Roy ने लिखी है। The McMahon line J J Singh, McMahon line के दो देशों के बीच में आप मुझे बताओगे, बहुत ईजी प्रश्न मैं आपसे पूछ रहा हूँ। India economy from Nehru to Modi ये लिखा है बालकृष्णन ने। एंड यहाँ पे देखो लॉकडाउन लिरिक्स जो है ये लिखा है संयुक्ता दास ने, याद रख लेना। मैकमोहन लाइन किन दो देशों के बीच में आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। इसके बाद देखो कौन जो है बीसीसीआई वरिष्ठ चयन समिति के अध्यक्ष के रूप में बने रहेंगे, मतलब ये पहले भी थे अब दोबारा इन्हें बनाया गया, ठीक है। तो इनका नाम है चेतन शर्मा, याद रख लेना, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। चेतन शर्मा जो है यह head of board selection committee जो है फ्रॉम कब से हैं, 2020 से हैं, याद रख लीजिएगा, दिसंबर 2020 से यही हैं, आगे भी यही रहेंगे। एंड इन्हें रिकमेंड किया है क्रिकेट एडवाइजरी कमेटी ने। अच्छा करेंट में बीसीसीआई के नए प्रेसिडेंट कौन बने हैं, तो वो बने रोजर बिन्नी। सेक्रेटरी कौन है करेंट में, वो है जय शाह, याद रख लीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट। बीसीसीआई का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, महाराष्ट्र के मुंबई में।
यहाँ पर देखो कुछ स्पोर्ट्स से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपको करा देते हैं हम। कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 जो है कहाँ पर आयोजित हुआ है? इंग्लैंड के बर्मिंघम शहर में एंड बाईसवां एडिशन था, याद रखिएगा। तेईसवां एडिशन कहाँ पर आयोजित होगा? ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया में आयोजित होगा ये 2026 में, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया है ये। एंड 2018 का जो कॉमनवेल्थ गेम्स है जो कि इक्कीसवां एडिशन था, ये ऑस्ट्रेलिया के गोल्ड कोस्ट में ही आयोजित हुआ था, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखना। 2018 वाला प्रश्न जो है ना एग्जाम में आ चुका है। थर्टी सिक्स नेशनल गेम्स 2022 जो है गुजरात में आयोजित हुआ है। हाल ही में देखो ICC men's T twenty world cup 2022 समाप्त हुआ है, जो कि आठवां एडिशन था T twenty men's world cup का। ये किसे, इसको आयोजित किसने किया है? तो ऑस्ट्रेलिया ने आयोजित किया था, ठीक है, एट्थ एडिशन था। यहाँ पे चैंपियन बनी है इंग्लैंड। इंग्लैंड ने दूसरी बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का खिताब जीता है। फाइनल में इंग्लैंड ने हराया था पाकिस्तान को। एंड इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में सबसे ज़्यादा रन बनाए थे विराट कोहली ने and player of the series बने थे वो सैम करन बने थे, जो कि इंग्लैंड के हैं। अभी हाई आपने हाल ही में सुना होगा कि आईपीएल में जो है सबसे महंगे खिलाड़ी वही बने हैं, सैम करन है ना, इंग्लैंड के ऑलराउंडर, याद रखना। नाइन्थ एडिशन जो है ICC men's T twenty world cup का 2024 में आयोजित होगा। इसे दो देश मिलकर आयोजित करेंगे, वेस्ट इंडीज एंड यूएसए, याद रखना है। फिर यहाँ पर देखो है केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने राष्ट्रीय विज्ञान दिवस यानी नेशनल साइंस डे 2022 की जो है थीम जारी की है। तो आपसे पूछा जा रहा है कि नेशनल साइंस डे जो है हम हर साल किस दिन मनाते हैं, किस डेट को, तो कब मनाते हैं हम? 28 फरवरी को मनाते हैं, याद रख लेना। और क्यों मनाते हैं? क्योंकि देखो इस दिन जो है ना हमारे जो फिजिस्ट थे सर सी वी रमन, इन्होंने रमन इफेक्ट की खोज की थी 28 फरवरी को ही, याद रख लेना है। 28 फरवरी कब? 1928 में। एंड इन्हें फिजिक्स का नोबेल प्राइज दिया गया था 1930 में। एंड भारत रत्न, रत्न से इन्हें सम्मानित किया जा चुका है 1954 में, ये भी याद रखना है। अच्छा, 2023 की थीम क्या रखी है नेशनल साइंस डे की? तो वो है global science for global well being, याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। आगे यहाँ पर कुछ जनवरी के, सॉरी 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 जनवरी नहीं, फरवरी 2022 के कुछ इंपॉर्टेंट डेज को देख लेते हैं। First February national coast guard day हम मनाते हैं। सेकंड फरवरी को हमने मनाया है वर्ष 2022 वर्ल्ड वेटलैंड्स डे। 2022 की थीम है wetlands action for people and nature. 4 फरवरी को हम मनाते हैं वर्ल्ड कैंसर डे, इसकी थीम थी क्लोज द केयर गैप. दस जन दस फरवरी को हम मनाते हैं वर्ल्ड पल्सेस डे, याद रख लेना है। 13 फरवरी को हम मनाते हैं वर्ल्ड रेडियो डे। 20 फरवरी को हम मनाते हैं world day of social justice, most important, बहुत ज़्यादा एग्जाम में आता है ये। 2022 की थीम है achieving social justice through formal employment. 21 फरवरी को हम मनाते हैं इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज डे। तो यहाँ पर देखो फरवरी के जितने भी इंपॉर्टेंट डेज है ना उन सबको मैंने आपको रिवाइज करा दिया। तो आज की वीडियो में इतना ही था। अब आपके लिए एक प्रश्न है, प्रैक्टिस क्वेश्चन। आपसे पूछा जा रहा है जो गोल्डन ग्लोब अवार्ड है ना वो पहली बार किस वर्ष में दिया गया था। देखो नाटू नाटू सॉन्ग को जो है बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग का अवार्ड मिला है, तो इस वजह से जो है गोल्डन ग्लोब अवार्ड काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो पहली बार कब दिया गया था? आपके ऑप्शन है 1906, 1944, 1956, 1960। एंड गोल्डन ग्लोब अवार्ड जो है किस कंट्री के द्वारा दिया जाता है? तो देता है यूएसए। यहाँ पर देखो लिखा हुआ है नीचे।
तो आज के वीडियो में इतना ही था। वीडियो के लिए अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिएगा एंड अगर आप इस की वीडियो की पीडीएफ फाइल चाहते हैं तो टेलीग्राम पे जाइए और सर्च करिए Indo Pathshala, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आपको जो है बिल्कुल फ्री में पीडीएफ प्रोवाइड कराया जाएगा। तो आज के वीडियो में इतना ही। Thank you for watching video, thank you so much.